के मुताबिक मौतें हो रही हैं तो भारत में विश्व की 33 परसेंट रोजाना मौतें हो रही हैं।
ठीक है ठीक है ठीक है।
हम अपने लोगों को खो रहे हैं।
Let Sambit Patra come in now.
ऐसा कोई नहीं है जिसने अपने किसी जानने वाले, किसी अपने संबंधी, किसी अपने सहकर्मी, अपने दोस्त, अपने आस पड़ोस के व्यक्ति को नहीं खोया है।
बिल्कुल आपकी बात सही है, सबने अप, सबने अपने जानने वालों को खोया है, ये बे, बेहद बेहद दुखद बेहद दुखद पल है, इसमें कोई दोहराई नहीं है।
और यह सरकार के कुप्रबंधन से खोला गया है, सरकार के कुप्रबंधन का नतीजा है।
मौत के, ठीक है, राहुल गांधी, ओके ओके, Sambit Patra, Sambit Patra आ, जी Sambit Patra, आज राहुल गांधी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी जिसमें उन्होंने क्या कहा आपने सुना होगा, मोविड कहा, नौटंकी कहा, सब कुछ कहा।
बाकी देशों में यह कुप्रबंधन नहीं हुआ।
कमलनाथ जी ने भी बोला है कि अब भारत महान नहीं है, भारत बदनाम है,
देखिए अमीश जी, मैंने कमलनाथ जी के बयान को भी सुना, मैंने राहुल जी के बयान को भी सुना। कमलनाथ जी का स्पष्ट रूप से, कोई पहली बार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐसा नहीं कहा, ये दूसरी बार कहा है। पहली बार भी भारत महान नहीं है ये कहा था और आज भी कहा है, और हम सबने देखा है कि भारत महान नहीं है, भारत बदनाम है। मैं कहना चाहता हूं कमलनाथ जी, आप और पूरे कांग्रेस के लोग ये कान खोल के सुन ले, भारत कल भी महान था, आज भी महान है और आने वाले समय में भी महान रहेगा। भले ही गांधी परिवार ना चाहे कि भारत महान रहे, भले ही कांग्रेसी ना चाहे कि भारत महान रहे, मगर भारत महान रहेगा, कितनी भी आप लोग कोशिश करें। दूसरी बात है, कमलनाथ जी ने एक और बहुत महत्वपूर्ण बात कही। उन्होंने कहा कि जो टैक्सी ड्राइवर्स हैं न्यूयॉर्क में, अमेरिका में, आज कोई भी उनको छूना तक नहीं चाहता है। वहां के जो इंडिजिनस लोग हैं, जो अमेरिकन लोग हैं, वो हमारी इंडियन टैक्सी में बैठते नहीं है। बहुत दुख के साथ अमीश जी मैं कहता हूं, ये एक रेसिस्ट कमेंट है, ये एक नस्ल भेदी कमेंट है। और इस पर, और आप, आप मैंने पूरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कमलनाथ जी का सुना, सुना है। उन्होंने कहा है ब्लैक फंगस से वहां के लोग डर रहे हैं कि इंडियन जो है वो ब्लैक फंगस फैला देंगे, इसलिए हमारी टैक्सी में नहीं बैठ रहे हैं। ब्लैक फंगस ऐसे नहीं फैलता है। और इस प्रकार का स्टेटमेंट देके कि इंडिया के टैक्सी में कोई भी फॉरेनर नहीं बैठेगा, ये किस प्रकार की मानसिकता है? आप क्या चाहते हैं कि इंडिया का विरोध पूरे विश्व में होने लगे? ये यही चाहते हैं, ये गांधी परिवार यही चाहता है, क्योंकि ये सैडिस्टिक प्लेजर डिराइव करते हैं और कहीं ना कहीं अपने, अपने आप को सत्ता में लाने के लिए इनको अगर देश बेचना होगा, देश को बदनाम करना होगा, तो ये भी करेंगे। दूसरी बात, राहुल गांधी जी ने कहा,
पर वो कह रहे हैं कि आपका मिसमैनेजमेंट है ये।
देखिए मैं तो कह रहा हूं कि ऑपोजिशन मिसमैनेजमेंट मैनेजमेंट को लेकर 100 सवाल पूछे, उनका अधिकार है, अधिकार क्षेत्र है, लोकतांत्रिक देश है, मगर उसका मतलब आप कोविड का नाम मोविड रख देंगे? आप बताइए, आज अमेरिका का जो उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन है, अमेरिका की जो पॉपुलेशन है वो लगभग उत्तर प्रदेश के बराबर है। मृत्यु दर बिल, बिल्कुल मतलब अनडिवाइडेड उत्तर प्रदेश के बराबर है।
यूपी और उत्तराखंड मिला लीजिए आप।
आप बताइए, वो 33 करोड़ लोगों में उनकी डेथ आप देखिए हमसे अधिक है, 5 लाख से अधिक लोगों की वहां मृत्यु हुई है। मैं नहीं कहता हूं अच्छी बात है, हमारे यहां उनसे कम डेथ हुई है, फिर भी एक भी डेथ होती है उसके लिए हम we are sorry for it. But आप बताइए, किसी ने भी यूएस में ये कहा कि इस बीमारी का नाम जो है बदल के हम यूएस के नाम पे रख देंगे? और यहां पर एक कंसर्टेड एफर्ट, कोई गलती से उनके मुंह से निकल गया हो तो समझ में आता, बार बार हर दिन ट्वीट में मोविड, Indian variant, Indian corona virus reaches Switzerland. Shashi Tharoor भी लिखते हैं Indian corona virus, Indian variant, कोई लिखता है मोदी वेरिएंट। ये कि क्यों का किया जा रहा है? आप समझिए इस विषय को। ये जो 2008 में माँ बेटे ने जाके चीन में एक हस्ताक्षर किया था, ये केवल एक डॉटेड लाइन में ऐसे ही हस्ताक्षर नहीं किया था अमीश जी, करोड़ों रुपए आदान प्रदान हुए थे। और मैं आज बहुत ज़िम्मेदारी के साथ ये कह रहा हूं, ये मैं मैं सेंटिमेंट्स में बह के नहीं कह रहा हूं, एक सोचा समझा प्लान है। जो आइडिया ऑफ इंडिया है, भारत का जो आइडिया है, उसको पूरे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में कैसे डिबंक करना है। और ये पहली बार नहीं हो रहा कि कोरोना का वेव आ गया तो हो गया।
जी जी जी।
आपने देखा होगा इससे पहले भी लिंचिंग को लेके भारत को लिंचिस्तान कहना, उससे पहले आपने राफेल को लेकर जिस प्रकार से इंडिया को बदनाम करने की कोशिश इंटरनेशनली की गई, और अब अब तो एक महामारी है उसमें मोविड कहना।
लेकिन संबित, ये तो आप मानेंगे नहीं। संबित, अभी आपने बोला कि मिसमैनेजमेंट को लेकर सवाल पूछे, राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी सारी अगर एडवाइस दे रही है तो सारी तो एडवाइस गलत नहीं हो सकती। आप लोग भी सिरे से खारिज कर देते हैं हर चीज को।
चलिए मैं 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 इसको मैं इसको समझाता हूं।
जी जी
और आज बहुत संवेदनशीलता के साथ, कोई अहंकार के साथ नहीं बात करना चाहिए, क्योंकि लोग परेशान हैं तो हमें समझने की आवश्यकता है।
जी
देखिए, मैं कहना चाहूंगा अमीश जी, बिल्कुल राहुल गांधी कह रहे हैं कि मोदी जी कोरोना को समझते नहीं है और मैं कोरोना को समझता हूं। देखिए, राहुल गांधी जी कोरोना को इतनी अच्छी तरह से समझते थे, तो चलिए मोदी जी तो उनकी बात नहीं सुन रहे थे, BJP शासित राज्य उनकी बात नहीं सुन रहे थे, क्योंकि हम राहुल जी को सीरियसली नहीं लेते हैं जैसा उनका कहना है। कम से कम जो कांग्रेस शासित राज्य थे, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में तो वो कंपोनेंट है ही, महाराष्ट्र में, उत्तरा अपने छत्तीसगढ़ में, अपने राजस्थान में, अपने इन राज्यों को तो फोन कर सकते थे राहुल गांधी।
जी,
आज सर्वाधिक मृत्यु कहीं हुई है, 93,000 से अधिक डेथ पूरे इंडिया में कहीं हुआ है तो वो महाराष्ट्र है। सर्वाधिक कंट्रीब्यूटर डेथ में महाराष्ट्र है।
जी ठीक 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 है।
अगर महाराष्ट्र को फोन कर देते राहुल गांधी और कह देते कि सेकेंड वेव आने वाला है, बेड तैयार कर लो, ऑक्सीजन तैयार कर लो, आईसीयू बेड तैयार कर लो, देखो मैं देख पा रहा हूं।